ये वाली देखें दोस्तों हमारी हो चुकी है, क्या फुली फुली पूरी दोस्तों बन रही है।
दोस्तों आज हम बना रहे हैं आलू की पूरी और कुट्टू के आटे वाली और साथ में आलू की सब्जी। तो दोस्तों इसके लिए हमने एक पैन ले लिया है और उसके अंदर दोस्तों हमने दो कड़छी मूंगफली का ऑयल डाल दिया है। साथ ही दोस्तों एक चम्मच जीरा, हाफ टीस्पून दोस्तों सौंफ का मैंने इस्तेमाल किया है। दोस्तों दो मीडियम साइज़ के टमाटर लेके वो भी हमने इसके अंदर डाल दिए हैं। साथ ही दोस्तों एक चम्मच सेंधा नमक, क्योंकि हम बना रहे हैं नवरात्र स्पेशल आलू पूरी। आज दोस्तों जो रेसिपी हम बना रहे हैं वो पतली वाली आलू की सब्ज़ी हम बना रहे हैं। दोस्तों दो हरी मिर्चें हमने ली हैं, उनको हमने बारीक चॉप कर लिया है, वो भी दोस्तों हमने इसके अंदर डाल दिए हैं। बहुत ही यूनिक, बहुत ही सिंपल, बहुत ही टेस्टी रेसिपी। दोस्तों हाफ टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टीस्पून गरम मसाला, हाफ टीस्पून दोस्तों लाल मिर्च पाउडर। साथ ही दोस्तों तीन बड़ी चम्मच हमने इसके अंदर दही का इस्तेमाल किया है। सब कुछ डालने के बाद दोस्तों एक से दो मिनट तक मसाले को बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों हमें भूनना है, जब तक हमारा ऑयल बिल्कुल ही सेपरेट ना हो जाए। दोस्तों बहुत ही यूनिक, बहुत ही सिंपल रेसिपी। दोस्तों ये 400 ग्राम मैंने आलू लिए थे, इनको मैंने तोड़ लिया है हाथों की सहायता से, ये भी दोस्तों हमने इसके अंदर डाल दिए हैं। और गैस का फ्लेम दोस्तों हाई करके एक से दो मिनट तक दोस्तों हमें भूनना है। भूनना, सब्जी की भुनाई जितनी दोस्तों हम करेंगे सब्जी उतनी ही टेस्टी बनती है। सब्जी को दोस्तों आप रेगुलर चलाते रहें। बहुत ही सिंपल रेसिपी है दोस्तों नवरात्र में, क्योंकि नवरात्र में ज़्यादा कुछ हम सब्जियों में नहीं डाल पाते हैं, माता रानी के व्रत हैं दोस्तों, तो इसलिए दोस्तों इस समय इसके अंदर मैंने दो गिलास कांच वाले पानी के हमने डाल दिए हैं दोस्तों, मैंने नाप के ले रखे थे। तो आज हम सूखी सब्जी ना बना के दोस्तों तरी वाली सब्जी बना रहे हैं। तो ये देखें दोस्तों कितनी प्यारी ये सब्जी हमारी बन के तैयार हो रही है दोस्तों। अब गैस का फ्लेम हमने हाई कर दिया है दोस्तों, ताकि इसमें एक अच्छे से बॉयल आ जाए हमारा। बहुत ही प्यारी, बहुत ही सिंपल रेसिपी दोस्तों। तो इसी समय इसके अंदर हाफ टीस्पून हमने जीरा पाउडर भी डाल दिया है। साथ ही दोस्तों हर सब्जी की जान हरा धनिया, वो भी दोस्तों आप इसके अंदर डाल दीजिए। ये देखें दोस्तों बहुत ही प्यारी, बहुत ही यूनिक रेसिपी दोस्तों आज हम लेके आए हैं। तो आप इसको दोस्तों एक बार ज़रूर फॉलो करें, बहुत जल्दी बन जाएगी दोस्तों सब्जी हमारी। मुश्किल से पाँच से सात मिनट में ही दोस्तों ये सब रेडी हो जाएगा दोस्तों। तो अब दोस्तों हम बनाएंगे पूरी, क्योंकि आलू और कुट्टू के आटे की पूरी। तो दोस्तों उसके लिए हमने चार आलू मैंने दोस्तों कद्दूकस कर लिए थे बॉयल करके, वो हमने एक बाउल में ले लिए हैं। साथ ही दोस्तों 200 ग्राम दोस्तों मैंने कुट्टू का आटा लिया है, उसको अच्छे से छान लेना दोस्तों आप, और वो भी दोस्तों हमने इसके अंदर डाल दिया है। साथ ही दोस्तों आटे के अंदर आप थोड़ा सा नमक डाल देंगे हम, सेंधा नमक, तो पूरी हमारी बहुत अच्छी नमकीन हो जाएंगी और बहुत ही टेस्ट आएगा। तो दोस्तों इसको हाथों की सहायता से बहुत अच्छे तरीके से अब हम आटा बूंद लेंगे दोस्तों। और आटा बूंदने में मेरी मिसेज जो है मेरी हेल्प कर रही हैं। तो ये देखें आप कितने प्यारे तरीके से आज हम बना रहे हैं आलू की सब्ज़ी और पूरी। तो आटा दोस्तों हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब मैं आपको एक दो पूरी हमारी मैडम बना के दिखा रही हैं। तो दोस्तों एक पन्नी ले लीजिए आप, और उस पन्नी पे ही क्योंकि कुट्टू आटे की पूरी बनती है फिर उस पर चिपकती नहीं है दोस्तों ये। तो आप एक रो बना लीजिए डो हाथों में दोस्तों, आप मूँगफली के ऑयल का इस्तेमाल कर लीजिए या रिफाइंड जो भी आप करते हैं दोस्तों। तो ये देखें इस तरीके से दोस्तों आप कुट्टू के आटे की पूरी बना सकते हैं। मैं आपको एक दो पूरी दोस्तों बना के दिखा रहा हूँ, फिर आप धीरे धीरे करके सारी पूरी दोस्तों बना लीजिए। ये देखें बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों और बहुत ही आसान तरीका है ये। पन्नी की सहायता से आप पूरी बना सकती हैं बिल्कुल, ना कोई हमें बेलन की ज़रूरत पड़ेगी, कुछ ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी दोस्तों। ये देखें दोस्तों, तो दोस्तों इधर हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है, तो हमने इसके अंदर पूरी डाल दी है। ये देखें दोस्तों कितनी फुली फुली पूरी दोस्तों हमारी जो है बन के रेडी हो रही हैं। तो इसी तरीके से दोस्तों आप एक एक करके सारी पूरी दोस्तों हम बना लेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी करना। आपका प्यार हमारी ताकत है दोस्तों, अपना प्यार आप इसी तरीके से बनाए रखना। ये देखें दोस्तों इसी तरीके से दोस्तों आप एक एक करके सारी पूरी आप तल लीजिए। मैंने आपको एक दो पूरी बना के दोस्तों दिखा दी हैं। रेसिपी को दोस्तों ज़रूर फॉलो करें। मेरी कोशिश होती है कि मैं हर रोज़ आपके लिए एक नई रेसिपी लेके हाजिर हूँ दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। जय लक्ष्मी।